हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं केमिकल से भरा टैंकर चालक और परीचालक को कूत कर भागता हुआ देखते ही टैंकर ने धूदू कर आग पकड़ ली और थोड़ी ही देर में आग ने विक्राल रूप धारन कर लिया सांडे राव व सुमेरपूर पुलिस आग बुझाने व यातायात विवस्ता सुधारने में लगी इधर बाइक पर सवार दंपत्ती को पीछे से आ रहे परीजन तुरंत दूसरे वहन से सुमेरपूर अस्पताल में इलाज के लिए लेकर पहुँचे किसी भी पुलिस अधिकारी को बाइक धुरगटना की जानकारी नहीं थी सभी आग बुझाने में जुटे हुए थे रात में इलाज के दुरान बाइक पर सवार महिला की मौत हो गई तभी परिजनों ने पुलिस को बताया चांगवा निवासी मांगिलाल पुत्र पूराराम भील ने पुलिस को रिपोर्ट दी और बताया कि वो और रतनलाल दोनों एक बाइक से सुमेरपूर से सांडेराव की ओर जा रहे थे उनके आगे उनका भाई सोहनलाल वो उसकी पत्नी मोहनी देवी बाइक पर चल रहे थे के लिए लेकर गए जहां इलाज के दोरान मोहनी देवी भील उम्र 45 वर्ष निवासी सांडेराव की मौत हो गई और सोहनलाल गंबी रुप से घायल है जिसे की पाली रेफर किया गया है पुलिस ने मामले को दर्च कर जा शिरू कर दी है जागरुक टीवी के लिए सांडेराव से नटवर मेवारा की रिपोर्ट